नमस्कार दोस्तो जानी केसे में आपका स्वागत हैं हम रोजाना स्वास्त सम्मंदि जानकारी लेकर आते हैं हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले और साथ ही बेल आइकोन को जरूर दबाई जिससे की हमारे सब्वी फीडियो की नोटिफिकेशन मिले आपको सबसे पहले सामगरी मूली और काला नमक या फिर काले नमक की जगह सेंदा नमक भी इस्तमाल कर सकते हैं विदी दोस्तो सबसे पहले तो आप एक कटोरी ले लीजिए उसमें आप एक मूली को चोटे-चोटे गोल टुकडे में काटकर उन्हें इस कटोरी में रख दीजिए फिर अ अपने स्वाद अनुसार इसमें सेंदा नमक या फिर काला नमक का प्रयोग कर सकते हैं ध्यान रहे कि आप नमक की मातरा थोड़ी ज्यादा ही रखे फिर आप इस कटोरी को उपर से किसी कपड़े से ढख नीचे से बांद दीजिए और फिर रात के समय इस कटोरी को बाहर ख दीजिए सुबह इस कटोरी को उठा लीजिए अब आप इस मूली का सेवन कर सकेंगे ऐसा करने से आप केवल दो से तीन दिनों में ही सपन दोश को काफी हद तक नियंतरित कर सकते हैं तो अगर आप इस समस्या से बहुत ज्यादा जूज रहे हैं तो आप इस नुसके को अच्छे परिणाम मिलेगे